हाय दोस्तों, आज का वीडियो है नींबू का अचार। देखिए हम इसको तोड़ के, घर का नींबू है ये, आप खरीद के मार्केट से ला सकते हैं। इसको छीलने का तरीका देखिए हम किस तरह छीलने में इसको छील रहे हैं। देखिए इसमें रस बिल्कुल नहीं निकल रहा है। इसको छीलने के बाद हम इसको देखिए हम किस तरीके इसको कट करते हैं। देखिए हम इसको चार भाग में कट कर लेते हैं। काटने के बाद इसको अच्छा तरीके से धो लीजिए पानी में, इसको धूप में डाल दीजिए। जैसे आज सुबह धो के डाले तो आज सुखाइए और कल भी सुखाइए। देखिए कितना सूखा लग रहा है देखने में। उसके बाद आप इसको सुखाने के बाद इसको अचार डालिए। देखिए कितना सुंदर लग रहा है। देखिए एकदम सूखा सूखा लग रहा है, बिल्कुल पानी नहीं है इसमें, इसलिए इसका अचार बहुत स्वादिष्ट लगता है। एकदम रसगुल्ला की तरह फूल के एकदम रसगुल्ला जैसा दिखेगा। देखिए ये हल्का हल्दी पाउडर लिए हैं, थोड़ा सा ज़्यादा ही नमक लीजिएगा, बहुत ज़्यादा भी नहीं, बहुत का स्वाद अनुसार, उससे थोड़ा सा ज़्यादा लेना है नमक। देखिए उसी तरह नमक ले लीजिए अपना अंदाज अनुसार। उसके बाद यदि आपके पास यदि घर में अचार है आम का, तो आप आम का अचार डाल सकते हैं, इसमें मिक्स कर सकते हैं, उसका तेल मिक्स कर सकते हैं। और यदि नहीं है आपके पास तो इसमें आप मसाला यूज कर सकते हैं। हम बिना मसाला का अचार बनाए हैं, बहुत स्वादिष्ट लगेगा। देखिए हम किस तरीके इसको सानते हैं, मसलते हैं और डब्बा में भर के स्टोरेज करते हैं। ये बहुत स्वादिष्ट अचार है, एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आप वीडियो को शेयर करने बिल्कुल नहीं भूलिएगा, ज़रूर से ज़रूर शेयर कर दीजिएगा मेरे भाई बहन। सपोर्ट कीजिए मेरा चैनल को, एकदम शेयर करने बिल्कुल नहीं भूलें, ज़रूर से ज़रूर शेयर कर दें। देखिए हम इसको अच्छा तरीका से मिक्स करेंगे। अब मिक्स करने के बाद हम इसको डब्बा में भर के कम से कम पाँच छः दिन तक धूप दिखाना है, डब्बा को बाहर रखना है धूप में। उसके बाद देखिए इसका टेस्टी कैसा लगता है ये अचार का। देखिए इसी तरह अच्छा से मिक्स करना है सारा जो भी डालें, हल्दी पाउडर, नमक, यदि आप मसाला डालना चाहते हैं, मिर्चा पाउडर डालना डालना चाहते हैं तो आप डाल सकते हैं उसको। ज़्यादा तीखा खाना है तो। देखिए हम इसको मिक्स कर लिए हैं। मिक्स होने के बाद हम इसको डब्बा में भरते हैं। देखिए हम डब्बा में भर भी रहे हैं। पाँच छः दिन तक ज़रूर से ज़रूर धूप लगाएं, इसका ख़राब बिल्कुल नहीं होगा। उसके बाद एकदम रसगुल्ला की तरह फूल के तैयार हो जाएगा। कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि ये recipe आपको कैसा लगा, ये अचार आपको कैसा लगा। देखिए कैसा लग रहा है भरने, देखिए कितना सुंदर लग रहा है। आम का अचार का खट्टा अलग लगेगा और इसका अलग, एकदम रसगुल्ला की तरह फूल के हो जाएगा। देखिए कितना सुंदर लग रहा है देखने में। देखिए कितना सुंदर एकदम मस्त लग रहा है। और कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, बिल्कुल नहीं भूलिएगा कैसा लगा आपको ये recipe. वीडियो पसंद आया होगा तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर से ज़रूर कर दीजिएगा। और शेयर करने तो बिल्कुल से बिल्कुल कर दीजिएगा, बिल्कुल नहीं भूलिएगा। धन्यवाद।